Still on the way का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Still on the way का हम दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो अगर आप ये कहना चाहें कि अभी भी रास्ते में हूँ, या कोई और किसी के बारे में बताना चाहें कि वो अभी भी रास्ते में है, तो उसके लिए आप कह सकते हैं Still on the way. लेकिन कई बार आप किसी से सवाल पूछने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि जैसे आप ये कहें कि क्या अभी भी रास्ते में हो या क्या अभी भी वो रास्ते में है, तो उसके लिए आपको सिर्फ एक लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा देना है। तो इसका मतलब हुआ कि क्या अभी भी रास्ते में हो या क्या अभी भी रास्ते में है। यानी कि जैसे आप ये कहना चाहें कि आपका पार्सल अभी भी रास्ते में है, तो आप कह सकते हैं your parcel is still on the way. On the way मतलब रास्ते में होना। या अगर आप ये कहना चाहें कि ट्रेन अभी भी आ रही है, वह रास्ते में है, तो आप कह सकते हैं the train is still on the way. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे लोग अभी तक पहुँचे नहीं हैं, वे रास्ते में हैं, तो आप कह सकते हैं they haven't arrived yet, they are still on the way.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।